अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel cook with Sayeeda. Market में नए नए ड्रिंक्स आते हैं, लेकिन लस्सी का अपना अलग जायका होता है। ये सभी को बहुत पसंद आती है। आज हम बनाएंगे मार्केट स्टाइल बिल्कुल गाढ़ी मलाईदार लस्सी, जो कि पीकर मज़ा ही आ जाएगा। ये काफ़ी हेल्दी होती है। गर्मियों में तो ठंडी ठंडी लस्सी का अपना अलग ही स्वाद होता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। बाज़ार जैसी एकदम गाढ़ी लस्सी बनाने के लिए हमें 1 kg कर लिया है, बिल्कुल एकदम गाढ़ा होना चाहिए। दही हमने सारा एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसको पुराने तरीके से बनाएंगे, जैसे पुराने तरीके थे लखनऊ में बनाने के, वैसे हम बनाएंगे। देखिए इस तरह दही को एक मथनी से मथेंगे। ये देखिए इसको हमने अच्छे से एकदम क्रीमी शेप में लिया है। ये देखिए कितना गाढ़ा गाढ़ा एकदम क्रीम कितना हो गया है। अब हम इसमें पिसी हुई चीनी मिला रहे हैं, आप चाहें तो वैसी भी डाल सकते हैं। इसको हमने पीस लिया। आप मीठा अपने हिसाब से डालिएगा। हमें इसके 4 गिलास बना रहे हैं तो हम इसमें 4 चम्मच डाल रहे हैं। थोड़ा मीठा हमारे यहाँ ज़्यादा पसंद किया जाता है। और पिसी चीनी डालने से ही जल्दी जो है मेल्ट हो जाती है। वाली चीनी थोड़ा टाइम और लेती है। शक्कर डालने के बाद थोड़ा दही पतला भी हो जाता है। इसको इस तरह से फिर से मिक्स कर देंगे और साथ ही इसमें जो है बर्फ़ डाल देंगे। बर्फ़ थोड़ी कूट ली है, इस तरह से इसको डाल देंगे। इसके साथ अब हम इसकी पिटाई करेंगे। अब हम इसमें थोड़े से आइस क्यूब और डाल देंगे ताकि हमारी लस्सी बिल्कुल चिल हो और ठंडी ठंडी हो। और बर्फ़ डालने के बाद हम इसमें की जो मलाई है वो ऊपर क्रीम में आ जाएगी। इस तरह हम इसको थोड़ी देर फेंटते रहेंगे। ये देखिए इस तरह से पूरे मेरे आइस क्यूब भी घुल गए हैं। हमारी लस्सी बिल्कुल चिल है और ये देखिए कितनी गाढ़ी एकदम हुई है, बिल्कुल मार्केट की तरह। ये देखिए देख सकते हैं आप कितनी गाढ़ी है। तो अब हम इसको अलग करते हैं, अब गिलासों में निकालते हैं। रिफ्रेशिंग के लिए थोड़ा थोड़ा इसमें रूह अफ़ज़ा डाल देते हैं। थोड़ा हम पिस्ता और बादाम से जो है इसकी गार्निशिंग कर देते हैं इस तरह से। तो देखा आपने, बहुत आसान तरीके से हमने बिल्कुल मार्केट स्टाइल गाढ़ी गाढ़ी लस्सी बनाकर तैयार की। ये बहुत मज़ेदार होती है, बिल्कुल मार्केट की तरह जायका होता है और भी ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि हमने इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश किया है, मार्केट में नहीं करते हैं। हमारे लस्सी बनाने का तरीक़ा अगर पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिएगा। अगर हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आप सबसे पहले देख सकें। तो फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।